हेलो दोस्तों, क्या आपके bone में फ्रैक्चर हुआ है और आप ये जानना चाहते हैं कि आपकी जो टूटी हुई हड्डी है वो कितने दिन में नॉर्मल हो जाएगी? यदि हाँ, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखिए और मैं इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा कि हड्डी के जुड़ने की प्रक्रिया कैसे होती है, कितने दिन में वो नॉर्मल हो जाती है, किन चीज़ों को खाने से वो नॉर्मल हो जाती है और किन चीज़ों को आपको अवॉइड करना चाहिए। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम Dr Naveen Sharma है और मैं सीनियर कंसल्टेंट हूँ अपोलो हॉस्पिटल जयपुर में और एडवांस हॉस्पिटल जयपुर में। दोस्तों, हड्डियाँ हमारे शरीर का बहुत ही ज़रूरी अंग है। वो हमारे शरीर को सपोर्ट प्रदान करती है, जिसकी मदद से हम उठते हैं, बैठते हैं, दौड़ते हैं, भागते हैं। हड्डियाँ कैल्शियम की और फास्फोरस की बनी होती हैं और मजबूत हड्डियाँ हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी हमें कभी चोट लगती है तो हड्डी टूट जाती है और फिर हड्डी को जुड़ने में कुछ समय लगता है। हड्डी के टूटने की प्रक्रिया को फ्रैक्चर कहते हैं। ये दो तरह का हो सकता है दोस्तों, एक तो ट्रॉमेटिक फ्रैक्चर जो कि गिरने पड़ने से होता है और एक पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर जो किसी बीमारी की वजह से होता है। इस वीडियो में हम लोग ट्रॉमेटिक फ्रैक्चर यानी चोट लगने के बाद होने वाले फ्रैक्चर के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, फ्रैक्चर के बाद डॉक्टर आपके प्लास्टर लगा देते हैं या फिर ऑपरेशन की सलाह देते हैं। प्लास्टर उन हड्डियों में लगाया जाता है जो कि या तो बहुत छोटी होती हैं या फिर जिनके अंदर डिस्प्लेसमेंट ज़्यादा नहीं होता, तो सिर्फ प्लास्टर से थोड़े दिनों तक रेस्ट मिलने की वजह से वो जुड़ जाती हैं। और कई बार ऑपरेशन की सलाह उन हड्डियों में दी जाती है जिनमें कि यदि पेशेंट को चल, जल्दी चलाना हो, बेड रेस्ट अवॉइड करना हो या joint के आसपास फ्रैक्चर टूट जाए और जहां पर एग्जैक्टली फ्रैक्चर को जोड़ना हो तो वहां पर हमें ऑपरेशन की सलाह दी जाती है। दोनों ही कंडीशंस में, चाहे ऑपरेशन हो या ना हो, जो फ्रैक्चर का जुड़ना है दोस्तों वो कुछ बातों पर डिपेंड करता है। उसमें जो फैक्टर्स होते हैं वो होते हैं फ्रैक्चर के खुद के फैक्टर और पेशेंट के खुद के फैक्टर हो। जैसे कि फ्रैक्चर अगर ज़्यादा टूटा हुआ है या कम टूटा हुआ है, फ्रैक्चर जिस जगह हुआ है वहाँ पर क्या मांस फट गया था या ब्लड निकला था। अगर फ्रैक्चर टूट जहाँ पे टूटा है और वहाँ से मांस निकलता है तो ऐसे फ्रैक्चर्स को कंपाउंड फ्रैक्चर कहते हैं। इन फ्रैक्चर्स को जुड़ने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि कंपाउंड फ्रैक्चर में जो फ्रैक्चर हिमेटोमा होता है वो बाहर निकल जाता है और साथ में कई बार इन्फेक्शन के चांसेस भी रहते हैं। इसलिए अगर फ्रैक्चर के साथ साथ ब्लीडिंग होती है और हड्डी बाहर दिखने लग जाती है तो कंपाउंड फ्रैक्चर होता है और उसको जुड़ने में कई बार छः से आठ महीने लग जाते हैं। उसकी तुलना में सिंपल फ्रैक्चर वो फ्रैक्चर होता है जिसमें कि फ्रैक्चर अंदरूनी तरफ पे होता है लेकिन बाहर से कोई हड्डी नहीं दिखती, कोई स्किन में कट नहीं लगता या ब्लड नहीं बहता। ऐसे फ्रैक्चर ज़्यादातर तीन से साढ़े तीन महीने में जुड़ जाते हैं। फ्रैक्चर हीलिंग में दोस्तों सबसे पहले जो मांस है वो चिपकने की कोशिश करता है जिसे कि सॉफ्ट कैलस कहते हैं। उसके बाद उस पर कैल्शियम जमने लगता है जिसे कि हार्ड कैलस कहते हैं। एक बार जब कैल्शियम जम जाता है तो उसके बाद bone अपनी नेचुरल शेप में आने की कोशिश करते हैं जिसे कि रीमॉडलिंग कहते हैं। तो सॉफ्ट कैलस, हार्ड कैलस और रीमॉडलिंग ऐसे दो दो महीने की प्रक्रिया है। तो कुल मिला के साढ़े तीन से चार महीने में फ्रैक्चर हार्ड कैलस बन जाता है और छः से सात महीने में रीमॉडलिंग हो जाती है।
लेकिन अगर आपके डायबिटीज़ है, थायराइड है या न्यूट्रिशनल कोई कमी है, आपके शरीर में किसी तरह की इम्यूनिटी पावर कम है या आपको स्टेरॉयड आपने लंबे समय से ले रखे हैं, तो ऐसी वजह से फ्रैक्चर के हील होने में कई बार ज़्यादा समय लग जाता है, जिसे कि डिलेड यूनियन कहा जाता है। और दोस्तों कई बार तो फ्रैक्चर बिल्कुल ही नहीं जुड़ता, जिसे कि नॉन यूनियन कहा जाता है। डिलेड यूनियन होने पर स्पेशल टैबलेट्स होती है दोस्तों जो हम प्रोवाइड कराते हैं, जिसमें कि कैल्शियम और सीसस क्वाड्रेंगुलरिस होता है और स्पेशल प्रकार की फिजियोथेरेपी कराई जाती है जिससे कि फ्रैक्चर को जल्दी जुड़ने में हेल्प होती है। लेकिन अगर नॉन यूनियन में हड्डी चली गई है और जुड़ नहीं रही है तो ऐसे में bone ग्राफ्टिंग की आवश्यकता होती है, जिसमें कि स्पेशली bone आगे से डाली जाती है जो कि खाद की तरह काम करती है और उस जगह bone के यूनियन को स्टिमुलेट करती है। तो दोस्तों क्या आपके भी किसी प्रकार का फ्रैक्चर हुआ है और आपको समझ में नहीं आ रहा कि कब जुड़ेगा या कितना टाइम लगेगा, तो आप मुझे अपने नीचे लिखे गए नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर मेरे चैनल पे कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों कई बार ये भी डिसाइड करने में आपको दिक्कत आती है कि ऑपरेशन कराएं या प्लास्टर ही करवाएं। ऐसे में सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन की बात को मानना चाहिए। कई बार लोग हार्डवेयर के पास या चूरन चटनी या मालिश कराने लग जाते हैं, जिससे कि फ्रैक्चर के साथ साथ मांस की क्वालिटी भी ख़राब हो जाती है और उसके बाद तो हमें ऑपरेशन करने में भी दिक्कत आती है। तो किसी भी प्रकार का फ्रैक्चर हो तो bone सेटर, हार्डवेयर, हार्ड जोड़, पहलवान या चूरन चटनी के पास ना जाएँ। उस फ्रैक्चर वाले पार्ट को स्प्लिंट लगा दें ताकि मूवमेंट होना बंद हो जाए और उसके पश्चात जल्द से जल्द ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास जाकर एक्सरे करवाएं। एक्सरे साधारण एक्सरे भी कराए जा सकते हैं, लेकिन अगर हेयर लाइन फ्रैक्चर है तो दोस्तों डिजिटल एक्सरे करवाने चाहिए। जहाँ तक प्लास्टर की बात है, दो तरह का प्लास्टर हम लोग लगाते हैं। एक चूने वाला प्लास्टर होता है जो थोड़ा सस्ता आता है और एक प्लास्टिक वाला लाइट वेट प्लास्टर होता है जो अनब्रेकेबल भी होता है और उसकी खास बात ये भी होती है कि उसमें आप एक्सरे भी कर सकते हो जो एकदम क्लियर दिखते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी थी फ्रैक्चर के बारे में और फ्रैक्चर की हीलिंग में कितना टाइम लगता है इसके बारे में। आप लोगों को हड्डी से संबंधित जो भी जानकारी चाहिए उसके लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद दोस्तों।